तो आपको पता ही होगा थमनेल देखते पता लगी गया आज हम क्या करने वाले हैं तो आज हम अपना 24 आवर्ट के लिए माइनिंग पर लगने वाले हैं और चलता है अपने काम पे तो पहले अपनी सारी की सारी पिकैक से निकाल ले दें बीच में बनाने पढ़ सकता है मेरे क तो देखते हैं क्या क्या कितने फेस कंप्लीट करते हैं एक कर पाएंगे दो कर पाएंगे क्योंकि इसमें फेस बहुत बड़े-बड़े हैं और तो चलता है माइनिंग पर तो ग्वाईस इतना कुछ करने के बाद आपने विलेजर कर दो छुका इस अपने न गपर अपने कुछ 800 कूछ ब्लॉक होएं मेरे Of Hai इन सो ब्लॉक और माई निकल नहीं है तो कुछ इतने ब्लॉक हुए और मैंने पहले भी रखवा दिया थे काफी सारे ब्लॉक और यह अलग अलग टाइप के ब्लॉक से तो यार इन में काफी दिक्कत आती है कहां कौन सा रखना है पता ही नहीं लगता है सैंड तो बहुत है प पांच्वा लेवल तो चलते हैं पहले आर अपना पूछ शमान बगर लगवा देते हैं तो जस्वाइस अंड़ा करते है काम तयारी तो इसको तोड़ते हैं तो पहला विंडिकेट्व रहे तो बेटा आ तो आप यह कूछ नी कर पाएंगा आज तो इसके फोड़े दिया त स्वोड मार गए तो इसको मार देते हैं कोई वात नहीं तो यह ले और तो कैसे कुछ नहीं यह विंडिगेटर कुछ नहीं कर पाएंगे हमका हमको तो कैसे अपने पूरा डायमंड का आरमर भी बनाना है अपने को और डायमंड वगए तो वह देखी जाएगी नहां वरना लेते हैं हेलमेंट बना लेते हैं तो यह दो चीज बन सकते हैं और कुछ नहीं बन सकता अगर कोई रेयर चैस्ट वगए राएगी तो उसके अंदर से मिल जाएगा समान तो कोई दिखतनी है अपना तो कैसे अपना कुछ आर्मर ऐसा लग रहे तो यहार मेरे कुछ डाइमंड नहीं करता बिल्कुल भी यह शुगर वगएरा कर देता है यह तो हम ऐसे वह आ सकते हैं और इसकी लामाज लामाज मेरे पास बहुत सारी हुई है उनसे मैं परिसान आ चुका हूं तो वैसे हमने थोड़े बहुत प्लैंटिंग कर लेते हैं और हम 24 आवर्स सर्वाइब कर र मैं दो स्ट एक सथोवीडिए डाल दिये सके अंदर सब्सक्त estl से टो यह 24 आवर्स का चलेंज ऐसे ही बेल्कुल माइटिंग करनी है तो में वर्ड में जो चाहें वह इंए बहुत कर सकते हैं माइनिंग ज़रूरी नहीं की माइटेंग है तो यहां पर यह कांचल रहा अपना और चलते हैं आपने जो अपने बर्ज के प्लैंक प्लांट सुला उगा रहा हूं मैं पेड़ तो इनको भी तोड़ लेते हैं और मैंने थोड़ी सी रैंडम टीक स्पीड बढ़ा रखें तो यह इतनी तेज हो पा रहा है क्योंकि उससे न भी दिख करने हैं तो और अपना काम भी जल्दी यल्दी हो जाता है तो यह वी सही है और तो गयाज आपना करते हैं प्लांटिंग सुरू पोटाटटो प्लांटिक लगा देते हैं और मैंरे के पास सिक्स्टी फोर आ चुक है मैंने एक वार इनको लगा कर उठा हटा भी द तो मेरी थोड़ी बहुत ज्यादा बढ़ा रखिया मैंने ज्यादा भी नहीं तो इतनी है कि जल्दी जल्दी काम हो जाता है तो अपना को समान ऑक्स तो के सैपलिंग जरूत पड़ेगी मेरे को तो के सैपलिंग लगा देते हैं यहां पर और देखना कितनी जल्दी ग्रोव ह ग्रोव वह भी गया और यहां पर ग्रोव हो चुक्ए है इसको भी तोल्दा उने इनको तोल लिए जल्दी जल्दी से और इनको भी तोल लेते हैं तो काफी अच्छी लगहा शातों तो गशान नर्फ और सब्सक्राइब यह निई फिल्दा दोतिन पॉटैये वह हैं एक ज के अंदर गोल्डन केरेट्स भी होना लेंगे और तीन पोटाटो आया हैं हम इनको खा नहीं सकते हैं क्योंकि मेरी स्राइचुरेशन नहीं जाए हुई है तो इसको वर्ना मैं आपको खा के दिखा दें कौन-कौन से एफेक्ट देता है तो जल्दी अल्दी से फिट से लगा वास यह एक पोटेटो रहा है तो इसके अंदर लगा देते हैं तो वास मैंने गोल्डन नगेट्स बना लिए और अपनी केरेट्स निकाल के लाते हैं तो मैंने इन पर थोड़ा बहुत रिसोर्स इनको भी कलेक्ट किया था तो इनको भी बना लेते हैं बीच में रखने हैं यहां पर कुछ टाइब से लगा देते हैं और इसके चार तरफ लगाने अपने गोल्डन नगेट्स तो अपनी गोल्डन केरेट्स रेडिया और मेरे को गोल्डन केरेट्स सबसे जादा पसंदेवाई फूड में तो वाइज मैंने थोड़ा वह ग्लास इसमेल्टिंग पर vitला निकाल केवि लेया हूं तो चलता है नताए लिखा आऊने यहां पर कुछ इस टाइप से लगा देते हैं और इनको लगा देते हैं यहां पर दोना तरफ से तोड़ते हैं इंचो लगा देते हैं यह काफी अच्छी लुक देंगे ताकि यह पहले जो डबबा सा घर वही मेरे घर का इसका तो यहां पर इनको भी हटा देते हैं और यहां पर इसको ग्लास को लगा देते हैं यहां पर मैंने और भी ग्लास इस मेलटिंग पर लगा हुआ है और यहां पर उपर वाला जो लोक है तो इसको भी लगा देते हैं यहां पर एक ग्लास तो देखते हैं क कैसे लग रहे हैं कमेंट करके जरूर बताने हैं तब तक के लिए बाइबाइब